नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा साग लेकर आया हूं जिसके सेवन से हमारे शरीर में होने वाले बहुत सारे बीमारी दूर होते हैं। दोस्तों, यह साग एक तरह से हमारे शरीर के लिए अमृत के समान है। अगर हाँ, इसके फायदे को वही लोग जानते हैं जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, उपयोग करते हैं, खाते हैं। तो दोस्तों देख लीजिए, पहचान लीजिए, यह साग एक तरह से आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। इसके अंदर बहुत सारे विटामिन तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि calcium, magnesium, potassium, fibre, iron. यहाँ तक कि दोस्तों इसके अंदर स्वर्ण भस्म भी पाया जाता है। तो दोस्तों आज इसी साग के फायदे के बारे में आपको बताऊंगा विस्तार तरीके से कि यह साल में एक बार उत्पन्न होने वाला, पैदा होने वाला साग हमारे शरीर के लिए कितना स्वास्थ्यवर्धक है। तो हाँ दोस्तों, फायदा जानने से पहले आप इस साग को देख लीजिए, पहचान लीजिए और इसके नाम जान लीजिए। तो हाँ दोस्तों, इसे कहते हैं बथुआ का साग। या बथुआ का साग गेहूं के खेत में अपने आप उत्पन्न होता है, पैदा होता है। और जब यह पैदा होता है तो समझ लीजिए ग्रामीण क्षेत्र वाले इसका भरपूर आनंद उठाते हैं, पूरा सीजन भर इसको खाते हैं और इससे फायदे प्राप्त करते हैं, कई बीमारियों से निजात पाते हैं, छुटकारा पाते हैं। दोस्तों, यह बथुआ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, इसीलिए लोग दाल के अंदर डालकर इस बथुआ को खाते हैं। दोस्तों, यह बथुआ करीबन एक फुट से लेकर तीन फुट तक बड़ा से बड़ा होता है, लेकिन लोग इसे कोमल कोमल ही नोचकर दालों में डालकर खा जाते हैं, इसलिए ज़्यादा बड़ा हो नहीं पाता है, जबकि इसके अंदर फूल भी होता है और बीज भी लगते हैं। तो आओ दोस्तों, अब हम जानें कि इसे खाने से हमारे शरीर कौन-कौन सी बीमारी नष्ट होते हैं, दूर होते हैं। तो हाँ दोस्तों, पेटों के लिए तो यह रामबाण औषधि है बथुआ। पेट के समस्त बीमारियों को अकेला दूर कर सकता है यह बथुआ। दोस्तों, अगर किसी को कब्ज रोग है, कब्ज रोग उसे कहते हैं कि आप टॉयलेट जाते हैं, पैखाना जाते हैं, मगर पैखाना होता नहीं है, बहुत कड़क होता है या आपको बहुत प्रेशर लगाना पड़ता है और पेट साफ नहीं होता है, शॉर्टकट बात है। तो ऐसे रोगियों के लिए बथुआ बहुत ही फायदेमंद होता है। दोस्तों, अगर बथुआ का सेवन हम दाल में डालकर करते हैं, पेट साफ हो जाता है। और दोस्तों, अगर पेट साफ है तो समझ लीजिए कई बीमारी हमारे शरीर के अंदर घुस नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बीमारी का जड़ तो पेट ही होता है।
तो चलो दोस्तों, इस बथुआ के फायदे के बारे में और हम जाने कि आखिर इस बथुआ के सेवन से और कौन कौन सी बीमारी दूर होते हैं। तो हाँ दोस्तों, बवासीर रोगियों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है यह बथुआ, क्योंकि इसके सेवन से आपका मल जो है पतला हो जाएगा, खूनी हो बादी हो, दोनों तरह के बवासीर में फायदेमंद होगा। जो आप ताकत लगाकर पैखाना करते हैं जिसके वजह से बवासीर में खून आने लगता है मल के साथ में, तो अगर आप इस बथुआ का सेवन करेंगे तो खून नहीं आएगा मल के साथ में और मल पतला पतला निकलेगा, यानी पेट साफ तो बीमारी से छुटकारा। तो इसलिए यह बवासीर रोगियों के लिए फायदेमंद है। दोस्तों, यह बथुआ का साग धातु क्षीणता वालों के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। अगर किसी को धातु की बीमारी है तो वह लगातार 1 महीना तक पूरा सीजन भर बथुआ का सेवन करे तो उसका बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगा जड़ से। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह बथुआ। इस बथुआ का मामूली न समझना, एक महंगी दवाई इसके आगे फेल है। दोस्तों, स्त्रियों के लिकोरिया रोग, प्रदर रोग, सफेद पानी की शिकायत में भी आप बथुआ का सेवन कर सकते हैं, बहुत ही फायदेमंद होगा। दोस्तों, यह बथुआ शरीर में रक्त बढ़ाने का काम करता है, एक तरह से खून बढ़ाने वाला मशीन है यह बथुआ। दोस्तों, इस बथुआ के लगातार 1 महीना सेवन से शरीर का स्टेमिना पावर भी बढ़ता है, शीघ्र पतन भी दूर होता है। दोस्तों, इस बथुआ के सेवन से कमजोर स्त्री पुरुष दोनों बलवान हो सकते हैं अगर लगातार 1-2 महीने तक सेवन किया जाए बथुआ का। दाल में डालकर भी सेवन कर सकते हैं और सब्जी बनाकर भी सेवन कर सकते हैं, मतलब किसी भी चीज मिलाकर इसका आप सेवन कर सकते हैं और डायरेक्ट भी इस बथुआ का सूप बनाकर पी सकते हैं, यानी काढ़ा बनाकर। दोस्तों, सर्दी खांसी जुकाम में भी आप बथुआ का सेवन कर सकते हैं काढ़ा बनाकर। बस आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए एक मुट्ठी बथुआ ले लीजिए और एक चम्मच अदरक का चटनी ले लीजिए और आधी चम्मच हल्दी और एक जवा लहसुन और 2-3 चुटकी सेंधा नमक, एक चुटकी अजवाइन, सबको डालकर आप पकाइए। पकाते पकाते जब पानी का हिस्सा आधा बच जाए, यानी मान लो 2 गिलास पानी डालकर पका रहे हैं तो 1 गिलास पानी जला दीजिएगा और बचा हुआ 1 गिलास पानी को आप धीरे धीरे चुस्की मारकर चाय जैसा पीजिए। तो दोस्तों, बथुआ काढ़ा आपके शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। दोस्तों, यह बथुआ सीने में जमे हुए कफ को भी साफ करता है। तरीका मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बथुआ के अंदर अदरक, लहसुन और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसका चाय बनाकर, काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए। गले में जमा हुआ कफ कुछ ही दिनों में साफ हो जाएगा। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह बथुआ। दोस्तों, बहुत ही पावरफुल है यह बथुआ, लेकिन इसका सीजन ज्यादा दिनों तक नहीं रहता है। बस 2 या 3 महीने के अंदर यह बथुआ अपने आप सूख जाता है, क्योंकि इसका उम्र 2 ही 3 महीने का है। और हाँ दोस्तों, जब यह शुरुआती दौर में रहता है, जब यह बथुआ बच्चा रहता है, यानी 10 दिन या 15 दिन या 1 महीने का रहता है, तभी आप इस बथुए का सेवन कीजिए तो उसके अंदर बहुत सारे प्रोटीन, विटामिन तत्व आपको मिलेंगे जो आपके शरीर के लिए, बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। दोस्तों, अगर लीवर किडनी में सूजन है तो भी आप बथुआ के पत्तों को धोकर सुबह सुबह खाली पेट करीबन 20 एमएल तक बथुआ का रस निकाल लीजिए और 100 ग्राम दही में डालकर सुबह खाली पेट सेवन कीजिए तो पेटों के अंदर जो प्रॉब्लम होगा या किडनी में सूजन होगा, लीवर में सूजन होगा तो बथुआ का रस और दही से ठीक हो जाएगा चार पाँच दिन के अंदर। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह बथुआ। और हाँ दोस्तों, अगर किडनी में इन्फेक्शन है, पेशाब में इन्फेक्शन है, पेशाब में कचरा आ चुका है, रुक रुक कर पेशाब होता है, तो भी आप इस बथुआ को पीस कर इसका 30 से 40 एमएल रस निकाल कर सुबह सुबह मठा छाछ के साथ मिलाकर आप सेवन करें। और अगर अच्छा स्वाद चाहिए तो इसमें काला नमक करीबन आधी चुटकी डाल लीजिए और आधी चुटकी अजवाइन डाल लीजिए और स्वाद अनुसार नमक डालकर काली मिर्च डालकर स्वादिष्ट बना लीजिए। इसका शरबत बनाकर 40 एमएल तक सुबह सुबह खाली पेट सेवन कीजिए तो यूरिन इन्फेक्शन दूर होगा, जो कि मैंने आपको बताया किडनी की इन्फेक्शन भी दूर होगा। और यहाँ तक कि दोस्तों, अगर किसी को पथरी रोग है, किडनी में पथरी है, पत्थर है, तो वह भी इस बथुआ का रस निकालकर करीबन 20 एमएल तक इसका रस और दो पत्ते पत्थर चटाक दोनों को मिलाकर सुबह सुबह चबा जाए या तो फिर पीस कर पी जाए तो चार पाँच दिन के अंदर पथरी के दर्द में आराम मिलेगा और पथरी भी धीरे धीरे गल कर पेशाब के रास्ते से बाहर निकल जाएगा। दोस्तों, यह बहुत ही फायदेमंद एक आयुर्वेदिक औषधि है, जड़ी बूटी है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों। तो चलो इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.